हेलो गाईज, थोड़ा सबस्क्राइब है, मुझे समझ आता है, समझ आता है, मैंने भी तिया है, तुमने भी दिया है, हमारे स्टूदेंट्स ने भी एक्जाम दिया है, तो इस टाइम पर न ऐसी कन्फूजन है, सर भाई, गड़ापड लग रहा है, तो जो मज़ा सोचके ग मज़ा आया है नहीं चलो कोई दिख्यातनी है और उस पे ज्यादा प्रेशर लोड मतलो यह वीडियो जो है मैं तुमारे लिए स्पैसिफिकली लाया हूँ देखो जिनका पहली बात जेए मेंस अच्छा गया है फटा वर्ट से वीडियो से निकल लो भाई पढ़ाई करो एड कुछ प्राइवेट कॉलेजिज उनिवर्स्टीज या गॉर्मेंट कॉलेज उनिवर्स्टीज जहां पे आपका एडमीशन हो जाएगा ठीक है ना ठीक ठाक ब्रांच में भी अगर आपके 60 to 80 परसेंटाइल के बीच में स्कोर है हाँ डरो मत अगर तुम जनरल हो तो भी हो जाएगा बाई जनरल वालों के लिए भी बता रहा हूं घबराओ मत ठीक है घबराओ मत कोई मत हो रहा हो रिलाक्स रव एकदम यार बहुत लोग कहां कहां से बीटेक करते हैं फिर भी आज की डेट में सक्सेस्पूल है ऐसे थोड़ी है कि सिर्फ आयाइट ही लास्ट ऑप दिखो ध्यान से सबसे पहले हम बात करते हैं डी एस यू की है ना जैक जो दिल्ली वाले हैं एकदम एक्साइटीड हो जाओ जोश में आ जाओ है ना दिल्ली में आपका अड्मिशन हो जाएगा अच्छी जगह पर डी एस यू यू उनिवरस्टी अपनी है ना उसके बाद मैं बात करता हूँ NSUT सर क्या बात कर रहो NSUT में हरे हो जायगा जैरल वलोगा भी हो जायगा मेरे भाई ठीक है न तो NSUT में East West campus में आपको ठीक ठाक branch मिलने के chances रहते हैं, last round तक चलेंगे, game चलता चलेगा, हमारे साथ बस connected रहना तो, ठीक है, अच्छा next अगर मैं बात करता हूँ, तो IP University होगी आपकी Delhi में, उसके भी अगर मैं top के 5-6 colleges की बात करूँ न, बहुत बढ़िया क्रीम colleges है, अगर सेन, सूरजमल, NIEC, है न, परशुराम, विद्यापीट, ये कुछ colleges है, जिनकी placement अच्छी है, value अच्छी है, जहाँ पैडमीशन लेते हो, तो आपको एक अच्छा ही महौल मिलेगा, बढ़िया मिलेगा, और तुम्हें लगेगा कि ठीक है, यहाँ से भी महनत करके उठ जाएंगे, ठीक है, I know मैं आपको demotivate नहीं कर रहा हूँ भाई, तुम लोग सब capable O NIT, IIT फोड़ने के, बढ़ कभी कबार circumstances ऐसे बन जाते हैं कि भाई, जो सोचके कहते हैं, वो नहीं हो पाया है, कोई दिक्कत नहीं है, क्या दिक्कत हो गई, है ना, तो अगर हम बात करते हैं, आगे आपकी वेल लॉर इंस्टिटूट ऑफ टेक्नालोजी, SRM University हो गई, है ना, और आपकी ये सार जैक चंडीगड हो गई, इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ, तो आपकी GL बजाज, UP2 समझते हो, उत्रप्रदेश की जो टेक्निकल युनिवरस्टी है, उसके अंडर जितने भी कॉलेजिस आते हैं, UP वालों के लिए बढ़िया रहेगा, राजिस्थान में भी काफी सार युनिवरस्टी है, राजिस्थान युनिवरस्टी, टेकनिकल युनिवरस्टी है, वो ही बीटेक कंड़क करवाती है, तो DTU में भी आपको, DTU और NSUT के में केमपस में भी आप रैंक ले सकते हो, मतलब सीट ले सकते हो, थोड़ा ब्रांच से कॉम्प्रमाइस करना आएगा, बायो टेकनोलजी, अब ऐसा नहीं है, बायो टेकनोलजी एकदम फिनिज्ट है, उसमें IT के कुछ एकदम मसाला मिर्च नहीं होता है, वो एड कर दिया है, तो गो स्ट्रीम अप अपग्रेड हो गई, यह आप कहो तो, तो अच्छी होगी है, अगर उसका फ्यूच लेके बैठे ही होके, चीक है, और यह भरोसा रामरुशर्मा टीम पर रखो, कि हम आपको बेस्ट कॉलेज, जो रैंक के साब से तुमारा टॉप मोस्ट कॉलेज बन रहा होगा ना, उससे भी एक रैंक बहतर ही पहुचा देंगे, है ना, ऐसा कोई अपना फ्रॉड रॉड क काम ने वाई, क्लियर चीज है, जो पिछले दो साल से पहुचाया है, इस साल भी आपको पहुचाएंगे, आपको कोई क्वेरीज हो तो कॉल कर हमारी टीम को 79829558 पर, मैंने ये प्राइवेट उनिवर्स्टीज, गॉर्मेंट उनिवर्स्टीज को इंक्लूड करते हैं, भ भाई, अब भागो, अब हो गया हो गया, वीडियो लाइक करके पता चल गया है ना, कॉन्फिदेंस आ गया है ना, कि सर 60-80% वले भी एड्मीशन मिल जाएगा, अब रिलाक्स करो भाई, फटा फट जाके अब एडवांस की तियारी शुरू कर दो, कट आफ तो क्लियर अच्छा चलो वो भी नहीं होगी, तो भी क्या दिख्यत है भाई, पढ़ लो ना, ड्रॉप का भी चिंता मत करो, ड्रॉप का डिसीजन हम एंड में देखेंगे, ठीक है, चलो बाबाई, May God bless you all, take care